कहीं ऐसा लग रहा है अब आपको पछतावा हो रहा है कि आपने जो पति को अपना पहले वाले को छोड़ दिया, आज उनकी याद आ रही है?
देखिए उनका याद तो नहीं आ रहे, काहे तो उससे हम बहुत टॉर्चर खाए हैं, इसीलिए उनका याद नहीं।
क्यों नहीं?
लेकिन एक बात का एहसास हो रहा है कि हम
यहाँ पर दिखा सकते हैं आप लोगों को कि देखिए यही गुड़िया देवी के साथ नीतीश कुमार साइड में आपको दिख रहा होगा, जो कि लुधियाना शहर में रह करके इनके साथ 3 साल बिताया साथ में रह करके, और इनका जितना पैसा कमाया हुआ धन था सारा ले करके भाग आया वहाँ से और यहाँ आके दूसरी शादी कर लिया। नमस्कार प्रणाम मित्रों, मैं हूँ मनीष तिवारी और आपने देखना शुरू कर दिया है Sanskriti Bihar. और अभी हमारे साथ वही गुड़िया देवी हैं जिनके साथ कई तरह की ऐसी बातें सामने आ रही है कि ये जिनसे प्यार करती थी और जिनसे शादी कर ली थी वो इनको छोड़ करके फरार हो गया है और दूसरी शादी कर लिया है। और इसी मुद्दे में ये थाना पहुंची हुई हैं। यह कुर्साकांटा थाना है जो कि अररिया ज़िला में पड़ता है। चलिए हम गुड़िया देवी से बात करते हैं कि अभी तक मामला कहां तक पहुंचा है और क्या-क्या बातें हुई हैं। गुड़िया जी, अभी आप थाना में आई हुई हैं, क्या सब हुआ?
अभी आए हैं यहाँ, बोल रहे हैं बड़ा बाबू नहीं है, बड़ा बाबू के पास आए हैं तो बड़ा बाबू नहीं, अभी हम सुबह से बैठे हुए हैं, नहीं है बड़ा बाबू।
हम्म। सुबह से हैं तो अभी लगभग कितना टाइम हो रहा है?
जी हम सुबह से बैठे,
4-5 बज रहा होगा। तकरीबन 5 बजने वाला है। और आप सुबह से कितने बजे से यहाँ पर हैं?
हम ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे से बैठे हुए हैं।
11 बजे से बैठी हुई हैं। और देख सकते हैं किस तरह से एक दुखियारी महिला, एक विनती करता कह सकते हैं, यहाँ पर बैठी हुई है और कई दिनों से थाना का चक्कर काट रही है। कभी इस थाना, कभी उस थाना, तो कभी कहीं तो कभी कहीं। कभी बोला जाता है कि महिला थाना जाइए, कभी बोला जाता है कि उस थाने में जाइए। मतलब यही प्रक्रिया करते करते करीब इनका जो है महीना लगने वाला है और अभी तक एफआईआर तक नहीं हुआ है। हालांकि यह मामला जो है आ, आ, कौन सा शहर था? लुधियाना।
लुधियाना।
लुधियाना का मामला है, लेकिन यहाँ की पुलिस जो है आ, मामला यहाँ पर दर्ज नहीं कर पा रही है। कई थाने से इन्हें रिटर्न कर दिया गया है और आज यहाँ कुर्साकांटा पहली बार पहुँची हैं।
पाँच पाँच बार ये लगा कर पाँच बार है जी।
कुर्साकांटा 5 बार पहुँची हैं, अभी तक कोई आपका आवेदन नहीं लिया।
नहीं, यहाँ हम हरिजन थाना गए हैं तो वहाँ के सर हमको बोले हैं कि महिला अति कुर्साकांटा थाना जाइए, और वहाँ सर बड़ा बाबू से बात किए हैं, वहाँ के बड़ा बाबू हरिजन थाना के बड़ा बाबू ब, हाँ।
हम्म। हरिजन थाना के जो बड़ा बाबू है, कुर्साकांटा थाना के बड़ा बाबू से बात किए हैं।
बड़ा बाबू से बात किए हैं कि वो लड़का को बुलाइए, तो वो बोले कि लड़का नहीं, लड़का नहीं है तो परिवार को बुलाइए। हम बोले लड़का भी है, तो लड़का को बोला उसको कैसे भी करके उसको बुलाइए, पूछताछ कीजिए और उस स्वीकारेगा ना, बीवी है तो स्वीकारेगा ही।
हम्म, हम्म।
तो यहाँ आए हैं हमको बड़ा बाबू जी भूखे प्यासे बैठे हुए।
सुबह से भूखे प्यासे बैठे हुए हैं, एक महीना से इसी तरह चक्कर काट रहे हैं,
हाँ इसी तरह चक्कर काट काट रहे हैं।
लेकिन अभी तक कोई न्याय का मामला सामने नहीं आया है, कुछ भी सामने नहीं आया है।
कोई नहीं, कोई।
तो देख सकते हैं आ, सीधा तौर पे यही आप लोगों ने पिछले वीडियो में भी कमेंट किया था कि इनको न्याय मिलना चाहिए, चाहे आ, कहीं की भी महिला हो। मान करके चलिए अगर कोई व्यक्ति अमेरिका से इंडिया आता है और इंडिया में उनके साथ कुछ हो जाता है तो वो पुलिस वहाँ की प्रशासन क्या कहेगी कि आप जाइए अमेरिका में केस दर्ज करवाइए, तब जाकर उनका केस थाना में लिया जाएगा। ऐसा नहीं होता है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा प्रोसेस होगा जो कि थाना अध्यक्ष को बखूबी पता होगा, लेकिन कोई यहाँ पर एफआईआर लेना नहीं चाहते हैं। महीनों से यह औरत जो है भटक रही है। करीब आप लोगों ने पंद्रह दिन पहले से वीडियो के माध्यम से भी सोशल मीडिया पर लगातार देखा भी होगा। आज जो है गुड़िया देवी लगातार चक्कर काट रही है उस लड़के के जाल में फंसकर, जो कि इनको कई तरह की अफवाह अफवाह बातें किया कि शादी करेंगे, झांसा दिया, कई तरह का ऐसा मामला सामने आया, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। शादी तो कर लिया, तीन साल रिलेशन में भी रह गया, साथ भी रहा, और बाद में जब मन भर गया तो फिर इस महिला को छोड़ करके भाग जाता है वहाँ से और यहाँ बिहार आकर दूसरी शादी कर लेता है। तो आप थाना में अभी तक दौड़ रही है, कोई मामला अभी तक आपका लिया नहीं गया है, तो आपको क्या लगता है कि कानून पर भरोसा है आपको?
हाँ कानून पे भरोसा है, कोई तो मेरा एक्शन लेगा, विश्वास है। अगर चार गो नहीं लेगा तो एगो नहीं एक, एक न एक कानून को तो ज़रूर कुछ समझ आएगा।
तो इसमें आप जो
मेरा सपोर्ट कोई करे, हमको कोई सपोर्ट करे, हमारा न्याय मिले। कानून ऐसा नहीं कि एक एक प्रशासन नहीं सुनेंगे तो दूसरा नहीं सुन, दूसरा नहीं सुने तीसरा ज़रूर सुनेंगे मेरा।
अच्छा, कहीं कहीं ऐसा लग रहा है अब आपको पछतावा हो रहा है कि आपने जो पति को अपना पहले वाले को छोड़ दिया, आज उनकी याद आ रही है?
देखिए उनका याद तो नहीं आ रहे, काहे तो उससे हम बहुत टॉर्चर खाए हैं, इसीलिए उनका याद नहीं।
क्यों नहीं?
लेकिन एक बात का एहसास हो रहा है कि हम इनके साथ जो है बहुत बड़का गलती किए, और बहुत बड़का गलती किए इन पे विश्वास करके। हमको विश्वास इन पे नहीं करना चाहिए। ये हमारे
विश्वास देखिए, आज का जो ज़माना है, हर कोई जो होता है, चाहे वह लड़का हो या कोई भी हो, यही चाहता है कि किस लड़की का आबरू लूट लें, किस लड़की का इज्जत लूट लें और फरार हो जाए, भाग जाएं। कोई न्याय व्याय वाली बात नहीं होती है। उनको ऐसा लगता है कि हम कुछ भी कर लेंगे और कल हो के कुछ नहीं होगा, लेकिन पुलिस प्रशासन से कभी बच नहीं पाता है।
वो बोला है।
लेकिन बात यहाँ पर यह है कि प्रशासन अगर मामला को सही तरीका से ले, जांच करे, उसके बाद ही कुछ हो सकता है, कोई बच नहीं सकता कानून की निगाहों से।
वो बोलता है, नीतीश कुमार मंडल भी बोला है, फ़ोन पे हमको बोला कि ऐसा ऐसा घटना बहुत होता है, हम तुम्हारे साथ रहे तो क्या हुआ, ऐसा ऐसा घटना बहुत कुछ हो, हो, होता है, बहुत होता है, लेकिन तुम हमको कुछ नहीं कर सकती हो।
तो बहुत घटना होता है, तो बहुत घटना होता है तो कम से कम इसी थाने में न जाने कितने एफआईआर इस मामले के तरह दर्ज हुए होंगे पहले भी। तो ऐसा तो नहीं है कि यह मामला बहुत होता है तो इसको मतलब ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, पुलिस प्रशासन कोई भी कार्रवाई नहीं करती, ऐसा तो नहीं है। ऐसा लगता है आपको?
ऐसा नहीं है लगता है।
पुलिस प्रशासन हर किसी के लिए है और हम सभी के लिए ही है।
हम ही लोग के लिए, लेकिन हम लोग का सपोर्टे नहीं कर रहे हैं।
अभी आप कम से कम महीना दिन से इस थाने का चक्कर काट रही है, पांच बार इस थाने में आई,
महीना दिन से दौड़ जी जी। वहाँ जाते हैं तो वहाँ भेजता है, वहाँ जाते हैं महिला थाना जाते हैं तो कुर्साकांटा, कुर्साकांटा जाते हैं तो महिला थाना, वहाँ हरजन हरजन थाना गए हैं तो बोले यहाँ हाँ हाँ जी, महिला थाना बोलती है सीधे कुर्साकांटा जाइए, वहाँ आपका थाना है, वहाँ एक्शन लेगा।
यही कह के कि यह मामला जो है लुधियाना का है, यह मामला लुधियाना का है। मतलब मतलब यहाँ महिला थाना आप गए थे तो महिला थाना में क्या कहा गया आपको?
हाँ, महिला थाना गए थे चार बार। महिला थाना में डायरेक्ट बोलते हैं कुर्साकांटा थाना जाइए, आपका एक्शन वहीं होगा, आपका थाना वही है।
अच्छा अच्छा, तो मतलब मतलब कुर्सा काटा में बोला जाता है कि अररिया जाइए, अररिया में बोला जाता है कुर्सा काटा जाइए, वहाँ बोलते हैं कि हरिजन वाले में जाइए, हरिजन वाले बोलते हैं कि महिला थाना में जाइए।
यहाँ आते हैं तो बोलता है लुधियाना का मैटर है। हाँ। आ, जी। जी।
मतलब इसी तरह से आप चक्कर काट रही हैं, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है।
हाँ, हम चक्कर काट कुछ नहीं हो रहा है।
आपका कितना पैसा खर्चा हो चुका होगा, कितना दौड़ दौड़ के आप थक गई होंगी। अकेली महिला है, दौड़ रही है, किसी के घर की बहू बेटी जो है थाना दौड़े, यह कहीं ना कहीं सही नहीं है, अच्छा नहीं लगता है। अगर किसी की बहन बेटी अगर थाना दौड़ती है तो बिल्कुल किसी को भी बर्दाश्त नहीं होगा। तो हम यही कहेंगे, अगर यहाँ थाना अध्यक्ष महोदय अगर इस वीडियो को देख रहे होंगे तो इस महिला के लिए सर कोई भी कदम आप सही तरीका से, उचित तरीका से उठा दीजिए। यह दौड़ नहीं पाएगी, यह थाने का चक्कर नहीं लगा पाएगी। कम से कम उस लड़के को इस जगह पर लाइए और पूछताछ कीजिए। लड़का का क्या नाम है?
नीतीश मंडल।
नीतीश मंडल, जो आपके साथ मतलब तीन साल तक लगातार गलत काम किया आपके साथ और उसके बाद फरार हो गया, तो अभी तक आपसे नहीं मिला है।
जी। जी। फरार हो गया है। बोला नहीं, हमसे नहीं मिला।
फिर
सिम तो तोड़ के फेंक दिया मेरे।
सिम तोड़ के फेंक दिया।
हाँ, मेरे नाम से सिम था तो वो सिम बंद है तो तोड़े के ना फेंक दिया होगा, तो सिम उम चालू नहीं है, हमसे बात।
हम्म हम्म तो यहाँ यहाँ आप फोटो लेके घूम रही है, फोटो जरा दिखाइए यहाँ दर्शकों को।
प्रूफ सब बहुत था, लेकिन सब वो ले के चला भी गया और फाड़ उड़ भी दिया।
आप साफ तौर पे हम यहाँ पर दिखा सकते हैं आप लोगों को कि देखिए, यही गुड़िया देवी के साथ नीतीश कुमार साइड में आपको दिख रहा होगा, जो कि लुधियाना शहर में रह करके इनके साथ 3 साल बिताया, साथ में रह करके उसके बाद भाग कर घर आ गया और इनका जितना पैसा कमाया हुआ धन था सारा ले करके भाग आया वहाँ से और यहाँ आके दूसरी शादी कर लिया। आप लोग ही बताइए कि इनके साथ और उस लड़के के साथ ऐसा क्या होना चाहिए, क्या कानून को इनके लिए खड़ा नहीं होना चाहिए? क्योंकि आप लोगों ने पीछे पिछले वीडियो में भी कहा था कि इस महिला को न्याय दिलवाइए आप लोग, तो न्याय दिलवाने के लिए हम लोग अपनी टीम के साथ तकरीबन 10-15 मीडिया कर्मी हमारे भाई लोग साथ में हैं, सभी लोग यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और इस महिला का जो है बयान ले रहे हैं, एक आवाज़ बनने का कोशिश कर रहे हैं। आप लोग सीधा बताइएगा कि इनके साथ न्याय होना चाहिए या कि इसी तरह से चक्कर कटवाते रहना चाहिए। हालांकि हम लोग अभी थाना में हैं और सुबह से ये वेट कर रही है 11 बजे से और देखते हैं कि बड़ा बाबू कब तक यहाँ पर पहुँचते हैं। बारिश का मौसम है और बारिश भी होना शुरू हो सकता है और ये महिला यहाँ से कहाँ जाएगी और शाम को कहाँ जाएगी नहीं जाएगी कुछ कहा नहीं जा सकता है। और थाना भी एक ऐसा एरिया में पड़ता है जहाँ से शायद इनको रात में गाड़ी भी नहीं मिलेगी।
नहीं मिलेगा, यहीं पर रहेंगे जब तक अररिया से आए हैं।
कितना दूर से आ जाए हैं, कितना दूर से आए हैं? अररिया से।
जी।
अररिया करीब 30-35 किलोमीटर है, क्योंकि हम लोग भी उसी हो करके आए हैं।
पैंतीस किलो, पैंतीस पैंतीस किलोमीटर है।
तो बस लास्ट में यही कहेंगे कि आप लोगों ने जिस तरह से इनका सपोर्ट किया है उसी तरह से कीजिए। शायद ये जो है यूट्यूब पर भी काम करती हैं, कुछ चैनल है, क्या चैनल नाम है आपका?
गुड़िया सिंह धमाल।
गुड़िया सिंह धमाल नाम से चैनल है। इनके चैनल को भी सपोर्ट करिए ताकि ये थोड़ा सा अपने दम पर कुछ आगे बढ़ सके और उससे 2 रुपया इनको भी इनकम आ सके अपना जीविका चलाने के लिए। बाकी मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए Sanskriti Bihar. मैं मनीष तिवारी, जय हिंद।